कई बार ऐसा question पूछा गया है कि judge and magistrate में क्या difference है अंतर क्या है दोग में अच्छा कोई बहुत बहुत difference नहीं है बनने का तरीका judge और magistrate बनने का जो procedure है वो almost एक जैसा procedure है अंतर थोड़ा सा हो जाता है अब जैसे मैं आपको एक बड़ा simple सी बात बता हूँ अगर हम कोई मैटर अगर कोई case होता है जो हम court में file करते हैं वो तीन तरह के cases हो सकते हैं या तो civil matter है मतब complete civil कह सकते हैं complete criminal हो सकते हैं और कभी कभी ऐसी बाते भी हो सकते हैं जहाँ civil and criminal दोनों matter हो जाते हैं दोनों तरकी बात होती है अगर हम civil कहते हैं तो civil matter को section 9 of CPC में define किया गया है और कहते हैं कि जहाँ पे rights, obligations, offices, properties इन सब की involvement हो तो हम कहते हैं वो matter बिल्कुल civil matter है जैसे for example patent का case, copyright का case, trademark का case मतलब ऐसे जितने भी matters हैं हम इन सब को कहते हैं यह सारे matters जो हो civil matter है दोसी बात हम कहते हैं criminal matter और criminal matters की अगर हम बात करते हैं तो criminal matter हम इसा सेसेन कोर्ट में जाएगा और criminal matter जहाँ पे punishment की मांग की गई हो मतलब अगर हमारा pre-court से punishment दिलवाने का है accused को तो हम कहते हैं यह matter जो है वो criminal matter है अच्छा कभी कभी एक case में दोनों तरह के matters भी होते हैं जैसे for example एक person दूसरे person के घर को कबज़ा किया natural सी बात हैं वहाँ profit बनाया और अभी भी अपनी position में रखा हुआ है तो victim कोर्ट से pray कर रहा है कि इस वो हमारे घर से निकालिए हमारी position हमें दिलवाईए इसने जो profit बनाई है उसके compensation हमें दीजिए apart from debt जो इसने मेरे घर को illegally possessed करके रखा था उसके लिए इसको punish me कीजिए तो देखिए हाँ पर दोनों तरह के matter आजाए दोनों बाते होगी criminal भी हमारा situation आ गया और civil भी आ गया अच्छा अगर मैं civil की बात करता हूँ या criminal की बात करता हूँ और court की बात करता हूँ अगर मैं court कहता हूँ तो court एक होगया lower court जो बिल्कुल lower level की court है और उसके उपर जाएंगे तो हमारी district court होगी जो एक district में सबसे बड़ी court होती है फिर उसके बाद high court and then supreme court अगर lower court में अगर हम बात करते हैं न तो उसमें civil matter हो गया और session court हो गया और civil court में जो of course जो judge होंगे हम उनको simple judge कहते हैं वो judge है civil judge है लेकिन अगर session court की बात करें lower court में, session court में जो judge होते हैं उनको basically magistrate कहते है magistrate, executive magistrate भी होते है judicial magistrate भी होते है और उसके बाद अगर हम उपर वाले court में जाते हैं, district court में जाते हैं तो वहाँ सिर्फ judge होते हैं civil court और session court और civil court में जो judge होते हैं उसको civil judge कहते हैं और session court में जो judge होते हैं उसको सेशन जज कहते हैं लेकिन अगर हम लोड कोट में जाएं तो वहाँ पे सिविल के लिए जज हो गए और सेशन के लिए मैजिस्टेट हो गए तो बस ये एक अंतर हो जाता है लेकिन जब हाई कोट में जाते हैं और सुप्रीम कोट में जाते हैं तो वहाँ पर justice होते हैं, justice, judge और justice में अंतर हैं, judge क्या होते हैं, इंसाफ करते हैं, ठीक है न, और justice क्या होते हैं, justice का होना ही इंसाफ है, वो justice है तो न्याय है, उनका होना ही न्याय है, और यही रीजन है, हम judge को, अगर हिंदी में बोले तो न्याधिश कहते हैं, और justice को जो है योर और बोल करके और हाई कोट और सुप्रीम फोर्ट में हम जज को रिपरजेन करते हैं योट लॉट से बोल करके ठीक है ना तो ऐसी लीगल नॉलेज की जानकारी लेते रहने के लिए आप हमारे यूटूब चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कीजिए और और भी अगर कोई आपको नॉलेज चाहिए तो आप हमको मेल कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए टाइम टू टाइम आपको ऐसी लीगल इंफोर्मेशन शोर ले आती रहेगे थेंक यू